आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक पिक्चर देख रहे होंगे और इनका नाम है गौतम अडानी। और अभी इस समय ये काफी अखबारों की सुर्खियों में बने हुए हैं। एक आप लोगों ने देखा होगा कि अमेरिका स्थित शॉर्ट सेलर हिंडनबर्ग रिसर्च ने गौतम अडानी की अगुवाई वाले समूह पर फर्जी लेन देन और शेयर कीमतों में हेराफेरी का आरोप लगाया है और उस रिपोर्ट के कारण गौतम गौतम अडानी को भारी नुकसान उठाना पड़ा है। और देखिए, इस तरह के आरोप पहली बार इन पर नहीं लग रहे हैं। 2014 से जब से आप देखेंगे ये नई सरकार बनी हुई है, तब से विपक्ष के द्वारा इन पर तमाम सवाल उठाए गए हैं। और ऐसा विपक्ष के द्वारा कहा जाता है कि जब गुजरात में प्रधानमंत्री मोदी साहब अभी आप जो है ना वो गुजरात के मुख्यमंत्री थे एक समय, तो इन्होंने उस समय भी गौतम अडानी की काफी मदद की और जब से प्रधानमंत्री बने मोदी साहब तब से भी इनकी काफी मदद भी की जा रही है। और यहां तक कह दिया जाता है विपक्ष के द्वारा कि मोदी साहब की कृपा के कारण ही गौतम अडानी इतने सक्सेस हुए, इतनी संपत्ति उनकी बढ़ी है। कुछ पिक्चर और देख लीजिए। देखिए, ये मोदी साहब हैं, ये गौतम अदानी साहब आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे। इस पिक्चर को भी काफी आप देखते हैं कि वायरल हुई थी और काफी आलोचना भी की गई थी। तो आज हम लोग गौतम अदानी के बारे में एक सामान्य चर्चा कर लेते हैं। देखिए, गौतम अदानी का परिवार है, इनका संबंध गुजरात से है और आप जानते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी साहब का संबंध भी गुजरात से है। देखिए, ये हमारी प्यारी पृथ्वी है और इसमें आप देखेंगे एशिया में ये हमारा प्यारा भारत है और भारत में गुजरात आपको देखने को मिलेगा। यह है गुजरात। और गुजरात की अगर हम लोग बात करें तो आप सभी को मालूम होगा कि 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। किसे? गुजरात को। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान से लगती है, राज्यों में राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र से लगती है। यहाँ विधानसभा में एक सौ बयासी सीटें हैं, राज्यसभा में 11 सीटें हैं, लोकसभा में 26 सीटें हैं। एक लाख छियानवे हजार चौबीस वर्ग किलोमीटर में आपका गुजरात फैला हुआ है। अगर हम लोग गौतम अदानी के जन्म की बात करें तो इनका जन्म 24 जून 1962 को अहमदाबाद गुजरात में एक मध्यम वर्गीय जैन परिवार में हुआ था और जैन है, ये याद रखिएगा।
उनके पिता का नाम शांतिलाल और माता का नाम शांति अदानी था। उनके सात भाई बहन हैं और सबसे बड़े मनसुख भाई अदानी है। परिवार आजीविका की तलाश में उत्तरी गुजरात के थरद शहर से पलायन कर गया था और उनके पिता एक छोटे कपड़ा व्यापारी थे। उन्होंने उन्होंने पत्नी प्रीति अडानी से शादी की है उन्होंने, अडानी ने, और जो एक डेंटिस्ट है और अदानी फाउंडेशन का नेतृत्व भी करती है। उनके दो बेटे हैं और जिनका नाम करण अदानी और जीत अदानी है। ठीक है, अडानी है या अदानी है। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो इन्होंने अपनी स्कूली शिक्षा अहमदाबाद के सेठ सी एन विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय से स्कूल किया है और गुजरात विश्वविद्यालय में उन्होंने वाणिज्य में स्नातक की डिग्री लेने के लिए प्रवेश लिया था, लेकिन दूसरे वर्ष के बाद ही वे बाहर हो गए थे। और इसके बाद वो अपने परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक करने के लिए मुंबई आ जाते हैं। जब वो मुंबई पहुंचे थे तो उनकी जेब में केवल सौ रुपये थे। तो आप लोगों की बात एक समझ में आ गया होगा कि सक्सेस होने के लिए पढ़ा लिखा होना भी ज़्यादा जरूरी नहीं है। और एक समय आप देखिए जब वो वो मुंबई आते हैं काम की तलाश में, तब उनकी जेब में मात्र सौ रुपये थे। कितना? सौ रुपये थे। और इनके करियर की अगर हम लोग शुरुआत की बात करें तो आप देखेंगे कि साल 1980 में आर्थिक स्थिति ठीक ना होने के कारण गौतम अडानी का परिवार थराद जा बसा था। और गौतम अडानी की इंग्लिश काफी खराब थी, लेकिन उनके दोस्त मलय की इंग्लिश में पकड़ काफी अच्छी थी। आगे चल के दोनों बिजनेस पार्टनर बनते हैं। इसके बाद ही शुरू हुआ गौतम अदानी का फर्श से अर्थ का सफर, यानी कि जमीन से आसमान का सफर। बिजनेस में रुचि रखने वाले गौतम अडानी अपनी पढ़ाई बीच में छोड़कर 1978 में मुंबई आ जाते हैं और जहां उन्होंने महिंद्रा ब्रदर्स की मुंबई वाली शाखा में नौकरी की। हालांकि गौतम अदानी काफी समझदार और मेहनती थे और इसलिए उन्होंने काम करते करते व्यापार के सारे नियम और बाजार के बदलते ट्रेंड के बारे में जानकारी अच्छे से लेनी शुरू कर दी। व्यापार की अच्छी समझ होने के बाद उन्होंने वहां से नौकरी छोड़ दी और आभूषण के सबसे बड़े जावेरी बाजार में अपना खुद का डायमंड ब्रोकरेज खोल दिया। फिर आप देखेंगे कि इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बिजनेस में अडानी ने साल 1981 में अपना सिक्का आजमाया, जहां वो कामयाब रहे। और ऐसा कहा जाता है कि इसमें उनके बड़े भाई मनसुख भाई अडानी ने अहमदाबाद में एक पी पीवीसी यूनिट खोली थी और उसको मैनेज करने के लिए उन्हें इन्हें बुलाया था। तब तब से ही इन्होंने इन्होंने उन्होंने इसमें भी अपना पैर पक्का कर लिया, यानी कि हर जगह अपना हाथ मारा और सफल भी रहे। इनकी कंपनियों की बात करें तो साल 1985 में उन्होंने छोटे स्तर पर पोली पॉलीमय का आयात शुरू किया था। आयात का मतलब होता है आप कुछ खरीद रहे हैं, निर्यात का मतलब होता है कुछ बेच रहे हैं।
जिसके बाद 1988 में अदानी एक्सपोर्ट की नींव रखी, जो आज पूरी दुनिया में अडानी एंटरप्राइजेज के नाम से जानी जाती है। ये भारत की सबसे बड़ी एक्सपोर्ट कंपनी है और जो एग्रीकल्चर और इलेक्ट्रिसिटी के क्षेत्र में काम करती है। साल उन्नीस सौ इक्यानवे में ग्लोबलाइजेशन के दौर गौतम अडानी के लिए सुनहरा अवसर साबित हुआ और जिसमें उन्होंने मेटल्स, टेक्सटाइल और एग्रीकल्चर प्रोडक्ट की शुरुआत की और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अपनी करनी शुरू कर दी। और साल उन्नीस सौ चौरानवे में गुजरात सरकार ने मुंद्रा पोर्ट के मैनेजमेंट को प्राइवेट कंपनियों के लिए खोला और इस अवसर को भी गौतम अदानी ने लपक लिया, यानी कि ले लिया। साल उन्नीस सौ पंचानवे में उन्होंने अडानी पोर्ट्स एंड SEZ खोली, जो आज के समय में देश की सबसे बड़ी प्राइवेट मल्टीपोर्ट ऑपरेटर कंपनी में से एक है। 210 मिलियन टन कार्गो संभालने वाला मुंद्रा पोर्ट का पूरा जिम्मा आज अदानी के पास है। और इसके बाद उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में अडानी पावर कंपनी की शुरुआत की। इसके साथ ही उन्होंने एक नई फील्ड में कदम रखा, फील्ड में और एनर्जी सेक्टर में, जिसके बाद आज वो देश की सबसे बड़ी प्राइवेट थर्मल पावर प्लांट चला रहे हैं, जिसकी क्षमता आप देखेंगे 4620 मेगावाट है। साल 2006 से 2012 तक उन्होंने बिजली उत्पादन के क्षेत्र को देश के बाद अन्य देशों में फैलाया। और साल 2020 में गौतम अदानी ने सोलर एनर्जी और ग्रीन एनर्जी सेक्टर में एक नई शुरुआत की और मई में सौर ऊर्जा निगम द्वारा आयोजित नीलामी में उन्होंने करीब 6 मिलियन यूएस डॉलर लगाए और इस प्रोजेक्ट को हासिल किया। इसी के साथ उन्होंने ग्रीन एनर्जी के फील्ड में 8000 मेगावाट की फोटोवोल्टिक बिजली प्रोजेक्ट की शुरुआत की। और साल 2021 में आप देखेंगे अडानी ने मुंबई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे की चौहत्तर प्रतिशत हिस्सेदारी भी अपने नाम की और जिसके बाद वो मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर देश के सबसे अमीर व्यक्ति बन गए हैं। अब आप देखिए जितने भी टेंडर निकलते हैं वो कहते हैं कि इन्हीं को मिल जाते हैं, तो इसी को, इन्हीं बातों को ध्यान में रखते हुए आरोप लग जाते हैं सरकार पर, जो भी वर्तमान में सरकार रहती है। साल 2020 में वो मुकेश अंबानी को पीछे छोड़कर 2022 में छोड़कर देश के सबसे अमीर बिजनेसमैन के पायदान पर बरकरार हैं, यानी कि टॉप पर। और कुल संपत्ति आप देखें 2021 में इनकी नंबर नवंबर की एक रिपोर्ट के मुताबिक गौतानी, गौतम अडानी एशिया के सबसे अमीर शख्स साबित हुए। एक रिपोर्ट में ने दावा किया गया कि रिलायंस इंडस्ट्री की 2 करोड़ की डील खत्म होने के बाद कंपनी के शेयर में गिरावट आई, जिसके बाद अडानी ग्रुप पहले नंबर पर आ गए। इसके पहले ब्लूमबर्ग बिलियनियर इंडेक्स के अडानी के नेटवर्क अठासी दशमलव आठ बिलियन अमेरिकी डॉलर है, ये जानकारी सामने आई थी, जो मुकेश अंबानी से महज 2.2 बिलियन डॉलर कम थी। फिर आप देखिए वेल्थ ह्यूरन इंडिया रिच लिस्ट 2021 के आंकड़ों के हिसाब से गौतम अडानी की कुल संपत्ति पांच लाख छह हजार करोड़ रुपए दर्ज की गई थी। और एक रिपोर्ट में उनकी इनकी दैनिक कमाई के बारे में जानकारी देते हुए कहा था करीब 102 कितना 1002 करोड़ रुपए रोजाना कमाते हैं। अब आप सोच लीजिए। और दूसरी तरफ आप देखिए खाई फटी हुई है कि 1002 भी व्यक्ति रुपए नहीं कमा पाता है, 100 से रुपए नहीं कमा पाता है। साल 2022 की शुरुआत की बात करें तो आ, उनकी कुल संपत्ति नौ हजार दस करोड़ यूएसडी तक पहुंच चुकी है और ये देश के सबसे अमीर बिजनेसमैन mukesh ambani को हरा चुके हैं और अब इनकी संपत्ति गिरने के बाद ये पीछे हुए हैं। इनके द्वारा कुछ सामाजिक कार्य भी किए जाते हैं और जो हर बिजनेसमैन के द्वारा किए जाते हैं। भारत के कई अरबपतियों की तरह गौतम अदानी भी सामाजिक कार्यों में हमेशा बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं, जिसके कारण सामाजिक कार्यों में इनकी चर्चा का हमेशा बनी रहती है। साल उन्नीस सौ छियानवे में उन्होंने अडानी फाउंडेशन खोला, जिसके जरिए देश के कई हिस्सों में सामाजिक कार्य किए गए हैं और इसका नेतृत्व प्रीति अडानी करती है। और कोरोना महामारी के दौरान अडानी फाउंडेशन ने देश को सबसे बड़ा सहयोग दिया था, जिसके चलते उन्होंने पीएम केयर फंड में सौ करोड़ रुपए, गुजरात सरकार को पांच करोड़ रुपए और महाराष्ट्र राहत कोष में एक करोड़ रुपए फंड दिया था, ताकि उन लोगों की मदद की जा सके जो इस महामारी के कारण पूरी तरह से बेकार हो गए थे। और कोरोना की दूसरी लहर में जब देश ऑक्सीजन की किल्लत से लड़ रहा था, तब अडानी ग्रुप एक मसीहा बनकर आया था। उसने देश में लिक्विड ऑक्सीजन सरकार को दिलाकर इसके संकट से उबारा था। और इसके साथ ही अडानी ग्रुप ने उन लोगों की भी काफी सहायता की जिनके पास इस महामारी में इलाज करना कराने के पैसे भी नहीं थे। और इनके फाउंडेशन के जरिए लोगों को तक राशन, खाने की चीजें पहुंचाई गई ताकि कोई भूखा न रह सके। और गौतम अडानी का एक बार आपको मालूम होगा कि अपहरण की भी घटना हुई थी इनके साथ। साल उन्नीस सौ अंठानवे में गौतम अडानी को अगवा कर फिरौती के बदले में बंधक बना लिया गया था। बाद में बंधकों को पैसे देने के बाद उन्हें छोड़ दिया गया था। और गौतम अडानी मुंबई अटैक, एक गौतम अडानी भी उन लोगों में से एक थे जो दो हज़ार आठ में मुंबई आतंकी हमले के दौरान फंस गए थे, क्योंकि वह ताज होटल में ठहरे थे। बाद में वो उन्हें साकुशल बचा लिया गया था। इनसे वो जुड़े हुए कुछ विवाद भी है। गौतम अडानी पर दो हज़ार चौदह की लोकसभा चुनाव के समय नरेंद्र मोदी का समर्थन करने का आरोप भी लगा था। और इसे आप लोग देखते भी हैं, बिजनेसमैन हमेशा नेताओं से जुड़े रहते हैं और वैसे नहीं जुड़े रहेंगे, आप सभी जानते हैं। उन्हें लगता है इनकी सरकार बन रही है, उसका सपोर्ट करते हैं, बाद में उन्हें उसका फायदा भी मिलता है। और उन पर पूरे भारत में रैलियों के लिए यात्रा करने के लिए अडानी समूह के चार्टर विमान प्रदान करके मोदी को विशेष लाभ प्रदान करने का आरोप भी लगा था। और सीएनबीसी के साथ एक साक्षात्कार में आरोप को साफ करते हुए श्री अडानी ने कहा भी था कि भाजपा कहा कि भाजपा ने अपनी विमान सेवाओं का उपयोग करने के लिए कंपनियों के अपने समूह को बाजार मूल्य मूल्य का भुगतान किया है। और उन्नीस सौ अंठानवे में उन्नीस सौ निन्यानवे में अंडरवर्ल्ड डॉन अनीस इब्राहिम द्वारा उनका अपहरण रातों रात सुर्खियों में आया था। उन्हें तीन करोड़ की फिरौती के लिए छोड़ा गया था। हालांकि अपहरण के कारणों और अन्य जानकारी की भी पुष्टि नहीं हो सकी थी उन्नीस सौ अंठानवे निन्यानवे में। सन दो हज़ार दो में दिल्ली पुलिस ने उन्हें एक प्रतिद्वंदी द्वारा जाली मामले में धोखाधड़ी के आरोप में हिरासत में लिया था। उन्नीस सौ नब्बे के दशक में उत्तरार्ध में कथित चालान प्रक्रिया और मनी लॉन्ड्रिंग के आरोप में उन पर जांच चल रही थी। उन पर बदमाश व्यापारी केतन पारेख के साथ संभावित मिली भगत का भी आरोप लगाया गया था। तो इस तरह के आरोप भी लगते रहे और इस तरह के किसी पद पर होते हैं तो आरोप लगना स्वाभाविक सी बात रहती है।
तो ये कहानी है अदानी अदानी गौतम अदानी की, अडानी या अदानी की। और किसी के बारे में जानने हो तो आप लोग उसका नाम बता सकते हैं नीचे, ठीक है। और कोई मेरे से सवाल हो, अगर आपका सुझाव हो मेरे लिए, तो आप लोग वो भी बताइएगा, ठीक है।